हेलो दोस्तों, आपका YouTube channel Atari service and training centre में स्वागत है। तो साथियों, आज के इस वीडियो में हम हीरो की most important B S six Splendor plus bike के sensor testing मेन्यू के बारे में जानेंगे और साथ ही हम इस वीडियो में जानेंगे कि आप इसकी पीडीएफ फाइल को किस तरह से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं, ओनली फॉर डिटेल्स। तो साथियों, ये हमारी हीरो बाइक का sensor testing मेन्यू है। इसमें आपको ऊपर की ओर छः से सात ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि sensor type, test type, multimeter settings, multimeter red pin, multimeter black pin, test result और एक्शन टू बी टेक। ये छः से सात ऑप्शन आपको दिए गए, जिनकी मदद से आप आसानी से सभी सेंसर को मल्टीमीटर के माध्यम से चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इसके फर्स्ट ऑप्शन सेंसर टाइप में से एक सेंसर को लेना है, जिसे भी आप चेक करना चाहो। हम यहाँ उदाहरण के लिए मैप सेंसर को लेंगे। फिर आपको इसके दूसरे ऑप्शन टेस्ट टाइप को देखना है और इसमें आपको सेलेक्ट करना है कि आप क्या चेक करना चाहते हैं, जैसे वोल्टेज, रेजिस्टेंस, कंटिन्यूटी। तो हम यहाँ वोल्टेज को चेक करेंगे, इसलिए हम मल्टीमीटर को 20 वोल्टेज डीसी पर सेट करेंगे। फिर आपको आगे की ऑप्शन अनुसार मल्टीमीटर की रेड पिन को सेंसर के लाइट ग्रीन में येलो वायर के साथ जोड़ना है और इसी प्रकार से मीटर की ब्लैक पिन को ग्राउंड यानी कि बॉडी अर्थ को देना है। और साथ ही मैं आपको यहाँ बता दूं कि मैप सेंसर मुख्य सेंसर यूनिट का हिस्सा होता है, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। यह हमारा सेंसर यूनिट है। इसमें मुख्य तीन सेंसर लगे होते हैं, मैप सेंसर, टीपीएस सेंसर और इंटेक एयर टेम्परेचर सेंसर। और दोस्तों, सेंसर यूनिट में मुख्य पांच वायर होते हैं, जैसा कि आप भी देख सकते हैं इस डायग्राम में। और हमारी टेस्टिंग मेन्यू अनुसार इसका वायर लाइट में ग्रीन में येलो, जो कि मुख्य रूप से ईसीयू के पिन नंबर तिरालीस से जुड़ा होता है, जैसा कि आप भी देख सकते हैं। और साथियों, जैसे ही आप इसे मीटर की ब्लैक पिन को बॉडी अर्थ देंगे तो फिर आपको मल्टीमीटर में रीडिंग को चेक करना है, जो कि स्टैंडर्ड प्रोसेस के अनुसार पाँच वोल्टेज प्लस माइनस जीरो पॉइंट एक वोल्टेज होनी चाहिए। और यदि रीडिंग प्रॉपर रूप से नहीं आ रही है तो आपको इसके वायरिंग कपलर को चेक करना है। और यदि फिर भी रीडिंग प्रॉपर नहीं आ रही है और प्रॉब्लम हो रही है तो आप इस सेंसर को रिप्लेस कर सकते हैं। तो साथियों, इस तरह से आप इस मेन्यू के माध्यम से सभी सेंसर को आसानी से चेक कर सकते हैं। इसमें आपको सभी सेंसर को बताया गया है, जैसे कि TPS sensor, oxygen sensor, EOT sensor, fuel injector, fuel pump, crank position sensor, purge valve, vehicles speed sensor, bank angle sensor आदि सभी प्रकार के सेंसर बताए गए। और यदि आप इस मेन्यू को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको हमारे इसी चैनल के अंदर ऑल बाइक की महत्वपूर्ण फ्री प्ले और सेटिंग्स का वीडियो देखने को मिलेगा। उसके अंदर जाकर आप इस वीडियो को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथियों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करें। तो दोस्तों, मिलते हैं इसी तरह के नए वीडियो के साथ।